भारत में आखिरकार अब 2 से 18 साल तक के बच्चों को भी कोरोना की वैक्सीन लगाने की अनुमति मिलने जा रही है। सबजेक्ट एक्सपर्ट कमेटी SEC ने 2 से 18 साल के बच्चों को Covaxin देने के लिए अपनी हरी झंडी दे दी है। कमेटी ने ड्रग्स कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया DGCI से इसकी सिफारिश की है, लेकिन क्या ये वैक्सीन बच्चों के लिए सेफ है? क्या पर्याप्त ट्रायल हुए हैं? बच्चों की वैक्सीन से जुड़े 5 सबसे बड़े सवालों के जवाब इस वीडियो में हम आपको देते हैं।
भारत बायोटेक ने CDSCO यानी सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन को Covaxin के लिए 2 से 18 वर्ष की आयु वर्ग में क्लिनिकल ट्रायल से डेटा जमा किया था।
CDSCO और SEC द्वारा डेटा की गहन समीक्षा की गई और इसके बाद वैक्सीन के इस्तेमाल की सिफारिश की गई। क्या 2 साल के बच्चों के लिए कोई और वैक्सीन अप्रूव हुई है? नहीं, ये पूरी दुनिया में पहली वैक्सीन होगी। फाइजर ने 5 से 11 साल के बच्चों के लिए अपनी वैक्सीन को मंजूरी देने के लिए USFDA को अर्जी दी है, लेकिन अभी ये मंजूरी नहीं मिली है। इजराइल में विशेष केस में 5 से 11 साल के ऊपर के बच्चों को टीका दिया जा रहा है। UK, Chile, France, Germany, Denmark, Norway, US, Sweden और चीन जैसे देशों में अलग-अलग नियमों के अंतर्गत 12 साल के ऊपर के बच्चों को कोरोना टीकाकरण किया जा रहा है। वैक्सीन कितनी प्रभावशाली होगी? अब तक हुए क्लिनिकल ट्रायल्स के अनुसार Covaxin उम्र में बड़े लोगों के लिए तो coronavirus से लड़ने में 77.8% तक प्रभावशाली रहती है, लेकिन बच्चों पर इसका प्रभाव कितना रहेगा इसका परिणाम अभी निकल कर नहीं आ पाया है। और भारत बायोटेक द्वारा देश भर के चुनिंदा एम्स केंद्रों पर कम आयु वर्ग के बच्चों पर इसका कितना प्रभाव होगा ये जानने के लिए फिलहाल क्लिनिकल ट्रायल जारी हैं। इस्तेमाल के लिए क्या होगी गाइडलाइन? शर्तों के अनुसार भारत बायोटेक को अप्रूव्ड क्लिनिकल ट्रायल प्रोटोकॉल के अनुसार स्टडी जारी रखनी होगी और प्रिस्क्राइब्ड इंफॉर्मेशन, पैकेज इंसर्ट, इसके साथ ही प्रोडक्ट की समरी SMPC और फैक्ट शीट प्रदान करनी होगी। इसके अलावा फर्म को वैक्सीन सुरक्षा डेटा के AEFI और AESI का डेटा पहले 2 महीनों के लिए हर 15 दिन और उसके बाद मासिक रूप से new drugs and clinical trials rules 2019 की आवश्यकता के अनुसार देना होगा। अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण सवाल, क्या इस वैक्सीन को बच्चों के लिए WHO की मंजूरी मिली है? तो आपको बता दें, WHO ने अब तक भारत बायोटेक की Covaxin को मान्यता नहीं दी है। हालांकि भारत सरकार की ओर से वैक्सीन को मान्यता दिलाने के लिए प्रयास लगातार जारी हैं और भारत के स्वास्थ्य मंत्री की ओर से दावा किया गया है कि इस महीने के अंत तक WHO द्वारा Covaxin को मान्यता प्रदान कर दी जाएगी। हालांकि भारत ने ये मंजूरी 18 साल के ऊपर के लोगों के लिए मांगी है, यानी अगर अप्रूवल मिलता भी है तो ये बच्चों के लिए मान्य नहीं होगा।